यह पायदान हम सूतली और साड़ी की पट्टियों से बनाएंगे इस तरह से इसकी लंबाई 6 मीटर कर ले अब यहाँ से इसको मोड ले इस तरह से इसको दस बार लपेट ले इसको दस बार लपेट ले लपेटने के बाद इसको कट कर लेंगे और देखिए इसको दस बार लपेटे है कि इसके बाद चोटा-चोटा सूतली का तुकड़ा कट कर ले और इस तरह से इसमें इकिक नूर्स लगा ले इस तरह से नूर्स लगाने से ये सूतली फसता नहीं है इसलिए इसको इस तरह से चोटा-चोटा सूतली का कट करके इसको बांध दिया जाता है पूरी सूतली को बांध दिये हैं देख सकते हैं आप लोग इससे ये होगा कि फसेगा नहीं अब इसके बार एक साड़ी की पट्टी लेंगे दो इंच का और इसके दूसरे तरफ सेब्टी पिन लगा लेंगे अब हम इसमें नोट्स लगाएंगे नोट्स लगाने के बाद इसके दूसरे तरफ से इस तरह से फंदे बनाएंगे इसी तरह दस फंदे बनाएं अब इसको एक रिंग बनाकर और इसमें नोट्स लगा लें इस तरह से अब यहाँ पर हम दो फंदे बनाएंगे इसके बगल वाले फंदे में दो फंदे बनाएंगे इस तरह से यह लाइन हम तयार करेंगे अब यहां देखिए एक फंदा छोड़कर फिर दो फंदा बनाएंगे इस तरह यह लाइन तयार करेंगे अब देखिए आप लोग जो खाली जगा है यहां पर हम तीन फंदे बनाएंगे यहां भी जो खाली जगा है यहां भी हम तीन फंदे बनाएंगे अब यहां देखिए आप लोग इस लाइन में भी जो खाली जगा है उसमें तीन फंदे बनाएंगे फिर यहां भी तीन फंदे जो खाली जगा है उसकी हिसाब से ही फंदा बनेगा जितना जगा होगा उस हिसाब से बनेगा देखिए आप लोग अब इस लाइन में हम यहां पर हम चार फंदे बनाएंगे यहां भी चार फंदे बनाएंगे इसी तरह फंदे बढ़ाते हुए आपको चितना बड़ा बनाना हो आप बना सकती हो कैसा लगा हमें कमेंट करके रताएं वीडियो अच्छी लगत वीडियो को लाइक करें चानल पे नए हो तो चानल को सिस्क्राइब करें करें